मोधा मीरपुर से सवारियों को लेकर दिल्ली जा रही स्लीपर बस औरैया से नेशनल हाईवे पर अनियंत्रित होकर पलट गई। हाईवे पर स्लीपर बस पलटने की सूचना पर मौके पर पहुँची डायल एक सौ बारह की गाड़ी ने तत्काल कोतवाली को सूचना दी, जिस पर मौके पर पहुँची पुलिस ने घायल यात्रियों को निकालकर अस्पताल पहुँचाया। पुलिस के आला अधिकारी की तरफ से बस में तकरीबन 35 लोग सवार बताए जा रहे हैं। बस किस वजह से पलटी ये जांच के बाद पता चल पाएगा। दो दिनों की राहत के बाद आज कोरोना के मामले फिर से बढ़ गए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी आंकड़ों के अनुसार बीते 24 घंटों में कोरोना के सात हजार पाँच सौ चौवन नए मामले सामने आए, जो कि कल की तुलना में छह सौ उनतालीस अधिक हैं। वहीं इस दौरान 223 लोगों की मौत हो गई। सबसे बड़ी राहत की बात यह है कि देश में अब केवल पिचासी हजार छह सौ अस्सी सक्रिय मामले ही बचे हैं। सक्रिय मामलों में भारी कमी का मतलब है कि कोरोना संक्रमित मरीज तेजी से स्वस्थ हो रहे हैं। वहीं महामारी की शुरुआत से अब तक स्वस्थ होने वाले कुल मरीजों की संख्या चार दशमलव दो तीन करोड़ हो गई है। रोजाना संक्रमण दर की बात करें तो ये केवल एक फीसदी रह गई है, जो कि राहत भरी खबर है। वहीं रिकवरी दर की बात करें तो ये बढ़कर अट्ठानवे दशमलव छह शून्य फीसद हो गया है।